हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम प्रश्नावली 7.2 के क्वेश्चन नंबर वन और टू को सॉल्व करने वाले हैं, क्योंकि पिछले वीडियो में हम लोगों ने प्रश्नावली 7.1 के सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया था। यदि आपसे कोई भी क्वेश्चन मिस हुआ हो तो आप उसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन या चैनल के प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं। तो चलिए 7.2 के फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्या कह रहा है। कह रहा है उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं माइनस वन सेवन और फोर माइनस थ्री को मिलाने वाले रेखाखंड को दो संबंधित तीन के अनुपात में विभाजित करता है। ठीक है, उस बिंदु का आपको निर्देशांक ज्ञात करना है जो इन बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को दो संबंधित तीन के अनुपात में क्या करता है, विभाजित करता है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो ये रहा आपका 7.2 का फर्स्ट क्वेश्चन। कह रहा था दो बिंदु था, एक बिंदु के निर्देशांक माइनस वन कॉमा सेवन और दूसरे बिंदु के निर्देशांक फोर कॉमा माइनस थ्री, इसको मिलाने वाली रेखा को एक कोई बिंदु है, मान लेते हैं एक ये बिंदु क्या है, P है, इसे मान लो A और इसे मान लो B। आपको यही बिंदु के निर्देशांक, इस बिंदु के निर्देशांक को ज्ञात करना है जो इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को दो संबंधित तीन के अनुपात में क्या कर रहा है, विभाजित कर रहा है। तो इसे मानते हैं बाबू m1 और इसे क्या मानते हैं m2, x one x two sorry x one y one और इसे क्या कहते हैं एक्स टू और वाई टू। इसके कोऑर्डिनेट मान लेंगे कि एक्स कॉमा क्या है, वाई है। समझ आ गया होगा क्वेश्चन। इन दोनों बिंदुओं को एक कोई बिंदु है जो दो संबंधित तीन के अनुपात में विभाजित करा, मान लिया गया पी है, इसी के क्या निकालने हैं, कोऑर्डिनेट निकालने हैं। यानी इसमें कौन सा Formula लगेगा, सेक्शन Formula. लिखेंगे we know that, we know that, यानी हम जानते हैं कि P X Y is equal to, आप लिख सकते हो पूरा डिटेल में भी कि दो बिंदु X one Y one X two Y two को मिलाने वाली रेखा को एम वन और एम टू के संबंध में विभाजित करने वाली रेखा का बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, M one X two plus M two X one by M one plus M two comma M one Y two plus M two Y one by M one plus M two. यहाँ एक चीज ध्यान देंगे, अगर कभी भी ये Formula अंतः विभाजन के लिए होता है, किसके लिए, अंतः विभाजन, जब तक कि बाह्य विभाजन नहीं कहेगा आपको कभी भी विभाजन Formula सेक्शन Formula में हमेशा यही प्लस वाला है। जब क्वेश्चन में कहेगा कि बाह्य विभाजन हो रहा है तब प्लस के जगह पे क्या लगाओगे बाबू, माइनस लगाओगे। ठीक है, आगे देखते हैं, अब इस वैल्यू को रखेंगे m1, मतलब फार्मूले के अकॉर्डिंग तारा मान ही लिया गया है। M1 की वैल्यू यहाँ पे क्या है two into x two, x two की वैल्यू फोर है प्लस एम टू की वैल्यू थ्री है into x one, x one की वैल्यू क्या है माइनस वन, तो इसे ब्रैकेट में लिख लेते हैं upon m one plus m two यानी टू प्लस थ्री हो जाएगा, क्या हो जाएगा टू प्लस थ्री। फिर आगे एम वन, एम वन की वैल्यू टू है, वाई टू, वाई टू की वैल्यू है minus three plus m two, m two की वैल्यू थ्री है और वाई वन, वाई वन की अगर वैल्यू देखें तो वाई वन क्या है आपका सेवन है इंटू का seven, m one plus m two यानी टू प्लस क्या हो जाएगा थ्री। ठीक है, आगे देखते हैं, फोर का टू में मल्टीप्लाई करेंगे प्लस थ्री का माइनस वन में करेंगे माइनस थ्री और टू और थ्री क्या हो गया फाइव कॉमा टू का माइनस थ्री में करेंगे minus three plus three seven जा ट्वेंटी वन और बाई में आपका क्या हो जाएगा, सॉरी ये ध्यान देंगे टू थ्री जा सिक्स। कभी कभी बोलता आदमी कुछ है लिखता कुछ और देता है तो उसमें कभी कभी क्वेश्चन हो जाते हैं मिस्टेक। ठीक है, हमसे कई बार होता है तो ये सब ध्यान देने हैं हम। आठ में से थ्री को सबट्रैक्ट करेंगे मतलब आठ में से तीन को तो पांच बचेगा और इक्कीस में से छह को जब घटाओगे वो तो पंद्रह बचेगा। अब दोनों कटने वाला है काट देंगे, यानी आपका जो आंसर आ जाएगा पी एक्स वाई यानी उस बिंदु के निर्देशांक क्या हो जाएंगे एक और पांच तीन पंद्रह यानी तीन पाँच पंद्रह। यही आपके पहले क्वेश्चन का आंसर था। तो आप देख सकते हो कितना सिंपल है, ये चैप्टर बहुत ही इजी है, जो चार फार्मूले हैं गिनती के उसे याद करके आपको सॉल्व करने हैं। हाँ वो बहुत अलग है, कोई बकलोल अगर बच्चा है तो उसको लिए तो चार फार्मूले भी याद करना बहुत मुश्किल की बात है। तो I hope आप लोग को कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा। तो वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे ही आपको हर एक मतलब पूरे आपके टेंथ के सिलेबस को कवर कराया जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसी प्रकार देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड को। क्वेश्चन नंबर सेकंड है जो 7.2 एक्सरसाइज है उसका, कह रहा है बिंदु फोर माइनस वन और माइनस टू माइनस थ्री को जोड़ने वाले रेखाखंड को समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। दो बिंदु हैं फोर माइनस वन और दूसरा है minus two comma minus three, इसको मिलाने वाले बिंदुओं को समत्रिभाजित करने वाले बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है। तो इसको भी चलिए देखते हैं सीधे पेज पे। ये भी क्वेश्चन आपके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के जैसे ही है। कह रहा था दो बिंदु है, एक बिंदु है फोर कॉमा माइनस वन और दूसरा बिंदु है minus two comma minus three. इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली कह रहा उन बिंदुओं के निर्देशांक याद करना था जो इसको समत्रिभाजित करते हैं। क्या करते हैं? समत्रिभाजित, यानी समत्रिभाजित का मतलब होता है तीन बराबर भागों में बांटना। तो ये बताइए अगर कोई बीच में एक पॉइंट आता तो इसे दो बराबर भागों में न बांट सकता है या किसी अनुपात में। समत्रिभाजित करने का मतलब हो गया कि कोई दो बिंदु इनके बीच में है, यानी इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के बीच में कोई दो बिंदु है।
और उस बिंदु का हमें क्या निकालना है, कोऑर्डिनेट। तो मान लीजिए कि एक बिंदु का कोऑर्डिनेट मतलब P है और दूसरा बिंदु क्या है बाबू, Q है। आपको यही P और Q, तो देखिए एक पार्ट A हो गया, एक पार्ट A हो गया, एक पार्ट A, यानी इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक हमने क्या मान लिया, P है और क्या है बाबू, Q है। ठीक है, तो क्वेश्चन ध्यान से समझ लेंगे, कॉन्सेप्ट ही तो मेन समझना इसमें है। आप समझ आ गया होगा इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को मान लीजिए कि दो बिंदु हैं P और Q, जो इसे समत्रिभाजित करता है, मतलब तीन बराबर भागों में बांटता है। तो जब कोई भी अगर पार्ट आपस में इक्वल है तो उनके रेशियो सेम होते हैं। अगर एक कंडीशन कभी भी आएगा समत्रिभाजित समद्विभाजित तो एक लेंगे, इनके बीच का रेशियो क्या होगा, वन होगा। यहां से लेके यहां का भी रेशियो क्या होगा, वन होगा, और इसे भी क्या मान लेंगे, वन मान लेंगे। ठीक है, अब जब आपको P कैलकुलेट करना रहेगा, ध्यान देंगे P कैलकुलेट करना रहेगा तो ये यहां से लेके एक और एक क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। किसके लिए, P के लिए। यहां जब आपको P कैलकुलेट करना होगा, क्या कैलकुलेट करना होगा, P कैलकुलेट। और जब आपको Q कैलकुलेट करना होगा यानी P के निर्देशांक निकालना है तो m1 ये हो जाएगा, m1 की वैल्यू वन होगा और m2 की वैल्यू क्या हो जाएगा, टू। किसके लिए, P के लिए। और जब आपको Q निकालना होगा, यही कॉन्सेप्ट इसमें समझना है, तो यहां से लेके यहां तक का पार्ट ये टू होगा, ठीक है, और ये पार्ट बचा आपका वन। तो ये Q के लिए, Q के लिए m1 आपका टू हो जाएगा, m2 क्या हो जाएगा, वन। एक बार और समझते हैं, जब P कैलकुलेट करना होगा तो ये पार्ट तो यही रहेगा, लेकिन यहां से लेके यहां तक, क्योंकि ये दोनों बिंदु हमेशा ये x1 होगा, y1 होगा और ये क्या होगा, x2 होगा और y2 होगा। तो P के लिए यहां से रेशियो वन लेंगे और यहां से यहां तक का सीधे लेंगे, क्योंकि ये तभी ना बिंदु कवर हो रहा है। और Q निकालने के लिए रेशियो यहां से लेके यहां तक तो वन और वन टू हो गया, और Q से लेके यहां तक तो वन है ही। तो एक एक करके कैलकुलेट करते हैं। तो पहले P के, P के लिए कैलकुलेट करते हैं, P के निर्देशांक के लिए, P के निर्देशांक। तो Formula देखिए, इस क्वेश्चन में भी कहीं भी ये नहीं कह रहा था कि बाह्यतः विभाजन कर रहा है, तो जब ये कहेगा नहीं तो आपको अंतः विभाजन वाला ही Formula लेना है। M one X two plus M two X one और by M one plus M two comma M one Y two plus M two Y one by M one plus M two. अब P के निर्देशांक नहीं निकाल रहा है तो P m1 की वैल्यू वन होगा और m2 की वैल्यू टू होगा, किसके लिए, P के लिए। बाकी x1 y1 x2 y2 सबके लिए सेम होगा। तो m1 की वैल्यू यहाँ पे वन है अभी, x2 की वैल्यू माइनस टू है, plus m2, m2 की वैल्यू यहाँ पे क्या है बाबू, टू है, और x1 की वैल्यू यहाँ पे क्या है, फोर है।
Upon m one plus m two यानी वन प्लस टू, ठीक है। एम वन की वैल्यू वन है, वाई टू की वैल्यू यहाँ पे माइनस थ्री है, plus m two, m two की वैल्यू टू है और वाई वन की वैल्यू यहाँ से देखें तो क्या है आपका माइनस वन है, और m one plus m two यानी वन प्लस क्या होगा टू होगा, ठीक है। आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे ध्यान देंगे वन का माइनस टू मल्टीप्लाई करोगे माइनस टू और फोर टू जा क्या हो गया एट और टू वन क्या हो गया थ्री, वन का माइनस थ्री मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री और टू का माइनस वन में मल्टीप्लाई होगा तो माइनस टू बाई थ्री। तो ये तो आपका होगा एट में इस टू को सब्ट्रैक्ट करोगे सिक्स बाई थ्री और minus three minus two minus five by कितना हो जाएगा थ्री। तो ये तो कट गया। पी के आपके कोऑर्डिनेट्स क्या आ गए, पी के कोऑर्डिनेट्स आ गए थ्री टू जा यानी two comma minus five by three, ये पी के कोऑर्डिनेट्स आ गए। अब इसी प्रकार से हम क्यू के कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे तो क्यू के लिए आ, लिखेंगे क्यू के निर्देशांक, निर्देशांक। तो Formula तो वही होगा, क्या होगा formula, m one x two plus m two y one upon m one plus m two comma m one y two plus m two y one by m one plus m two. तो बाकी सारे value x one y one x two y two के तो सेम होंगे, बदलेगा क्या आपका एम वन। यहाँ पे ध्यान देंगे एम वन की वैल्यू टू है और एम टू की वैल्यू वन है, ठीक है, बस बाकी सारे वैल्यू सेम ही है आपके। एम वन की वैल्यू आपका टू है, एक्स टू की वैल्यू यहाँ पे मैं लिख देता हूं आपका, देखिए four comma minus one, x one है वाई वन है और ये minus two comma minus three ये आपका x two comma y two है। बस यहीं से वैल्यू को पुट कर लेते हैं आप। अब देखिए एम वन टू हो गया एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू माइनस टू है plus m two, m two की वैल्यू जो आपका है एम टू की वैल्यू वन है और वाई वन, वाई वन आपका क्या होगा माइनस वन। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, m one x two plus m two x one होगा, ठीक है। तो एम वन की वैल्यू टू, एक्स टू की वैल्यू तो आपका माइनस टू है, एम टू की वैल्यू वन, एक्स वन की वैल्यू फोर है, यहाँ पे एक्स वन की वैल्यू क्या है फोर अपान ये हो जाएगा two plus one, m one की वैल्यू टू और एम टू की वैल्यू वन। बाकी सारे कॉन्सेप्ट सेम है। एम वन की वैल्यू टू, वाई टू की वैल्यू है minus three and plus m two की वैल्यू वन है वाई वन, वाई वन की बात करें तो वाई वन आपका है क्या minus one, m one plus m two, two plus one. कोई ऐसा अगर हो जिसे ना समझ आओ तो ई चैटल से खींचिए और तुरंत समझाइए कि इत्मीनान से देखना है और एक एक कॉन्सेप्ट को समझना है आसानी से, बहुत इजीली है ये तो समझ आना चाहिए। टू टू जा माइनस फोर और प्लस वन का फोर में करेंगे प्लस फोर, टू वन क्या हो जाएगा थ्री, टू का माइनस थ्री में करेंगे माइनस सिक्स और plus minus minus one upon three.
तो ये हो जाएगा जीरो बाई थ्री और minus seven by three. It means zero होगा क्योंकि जीरो बाई थ्री जीरो और ये माइनस सेवन बाई थ्री, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो इस प्रकार से आपको उन दोनों बिंदुओं को क्या करना था, ज्ञात करना था। आई होप आपके दोनों क्वेश्चन आज जो लगा है इस वीडियो में आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।